समय गुजरता जाता है और ज़्यादातर लोग सोचते ही रह जाते हैं कि स्वस्थ, निरोग, चुस्त, स्लिम और तनाव रहित रहने के लिए वे जल्दी ही योगा, व्यायाम, कसरत, workout शुरू करेंगे। उनके मन में अक्सर यह भी होता है कि वे जिम जाना शुरू करेंगे अथवा योगा क्लास ज्वाइन करके योगाभ्यास सीखेंगे, लेकिन कभी व्यस्तता तो कभी समय की कमी के कारण या फिर आलस्य के चलते बात टलती ही जाती है। कुछ लोग योग और योगाभ्यास को काफ़ी मुश्किल और जटिल समझकर भयभीत रहते हैं और शुरुआत को टालते रहते हैं, जबकि कुछ लोगों के लिए जिम की मोटी फीस भारी पड़ती है और वे भी इसे निकट भविष्य के लिए छोड़ देते हैं। अगर आप भी ऐसे ही लोगों में से एक हैं तो इन सभी आसान और चंद सेकंडों वाली कसरतों या एक्सरसाइजेस को ध्यान से देखें। ये सब हैं तो योग पर आधारित व्यायाम, लेकिन आप इन्हें स्कूलों में बच्चों को कराई जाने वाली पी टी या ड्रिल की तरह सहजता से लें। इनमें से ज़्यादातर को आप कुछ एक बार देखकर ही समझ और सीख जाएंगे। आपको इनके नाम, सिद्धांत, training या नियमों जैसी जटिलताओं में उलझने की ज़रूरत नहीं। ये काफ़ी सरल हैं, लेकिन इनसे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। समय भी काफ़ी कम लगेगा। इन्हें आप घर पर ही अथवा park में यानी कहीं पर भी कर सकते हैं। इनमें से कुछ व्यायाम अपनाने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह होगा कि आप योगा के जटिल आसनों को करने के लिए शारीरिक और मानसिक तौर पर पूरी तरह तैयार हो जाएंगे। लेकिन शुरुआत से पहले कुछ मामूली बातों का ध्यान रखिएगा। इनमें से ज़्यादातर व्यायाम काफ़ी सरल हैं और आप इन्हें यहीं देखकर सीख जाएंगे और कर सकेंगे। इनमें से मात्र दो तीन आपको ऐसे लगेंगे जिनके लिए थोड़े प्रशिक्षण की ज़रूरत है। अतः जिन कसरतों को आप सहजता से कर सकें उन्हें ही शुरू करें। शुरुआत थोड़े समय से करें, अचानक ज़्यादा समय exercise नहीं करें, धीरे धीरे समय बढ़ाएं। शुरू में शरीर के किसी भी अंग पर ज़्यादा जोर न दें। उदाहरण के लिए आपको आगे झुककर पाँव की अंगुली छूनी है तो शरीर के साथ ज़बरदस्ती न करें। जहाँ तक आराम से झुक सकें वहीं तक झुकें। धीरे धीरे आप शत प्रतिशत झुक सकेंगे। वहीं तक exercise करें जहाँ तक आपको लगे कि आपके शरीर का संतुलन कायम है। workout के दौरान हमेशा आरामदायक वस्त्र पहनें। अगर देर तक व्यायाम कर रहे हैं तो बीच बीच में ब्रेक ले सकते हैं। भरपेट भोजन करने के बाद कसरत न करें। आप चाहें तो शुरुआत से थोड़ा पहले कुछ हल्का खा सकते हैं।
यह भी ध्यान रखें कि प्यास जैसी स्थिति न हो, यानी शरीर में पानी की कमी न रहे। आधा घंटा पहले पानी, दूध, छाछ या जूस ले सकते हैं। मौसम और तापमान का भी ध्यान रखें। अधिक गर्मी या उमस जैसे मौसम में ज़्यादा व्यायाम न करें। अगर तबीयत खराब हो, बुखार हो, मसल्स या ज्वाइंट्स में दर्द हो अथवा किसी भी कारण से स्वस्थ महसूस न कर रहे हों तो भी exercise नहीं करें। आप चाहें तो इस दौरान हल्की आवाज़ में अपना मनपसंद संगीत, धुन, भजन आदि भी सुन सकते हैं। इस दौरान शंखनाद की यही ध्वनि सुनने से आप विशेष ऊर्जा महसूस करेंगे। एक बार प्रयोग करके अवश्य देखिएगा। अपने पसंद की अगरबत्ती, धूपबत्ती या खुशबू की व्यवस्था भी कर सकते हैं। इससे आपको चुस्ती फुर्ती के साथ मानसिक शांति और प्रसन्नता भी महसूस होगी। शुरुआत के लिए सबसे आसान कुछ व्यायाम चुनें। धीरे धीरे कठिन exercise जोड़ते जाएं। शुरू करने के दो सप्ताह बाद से ही आप अपने तन मन में सुखद परिवर्तन महसूस करने लगेंगे।